गुर्वार सुबे 6 बचकर 20 मिनट से 7 बचकर 50 मिनट तक शुप चोगड़िये में 10 बचकर 49 मिनट से 12 बचकर 18 मिनट तक चार चोगड़िया में और 11 बचकर 55 मिनट से 12 बचकर 42 मिनट तक अभीजीत मुर्त में मा दुर्गा की प्रथम शक्ति स्वरूपा मा शेल पुत्री की पुचा अचना के साथ घटस्थापना की गई शेर के सभी मंदिरों और घटस्थापना के साई शारदी नवरात्र प्रारम हुए इस बार नवमी तिथिक्षा होने से 8 दिनों के नवरात्र हैं और नवमी के दिन ही दशेरा पूचन और रावन दहन का आयोचन होगा वही नवरात्र महत्सों को लेकर बजरंगर 14 हस्ति जय अंबे मंदिर, रामगंसी दुरगा महागाली मंदिर, फाइसागर रोडसी चामुंडा माता मंदिर सहित घरों में विधिविधान के साथ घटस्थापना की गई 6-8 दिनों तक माता की भक्ति अराधना के विभिनकार करम आयोचित किये जाएंगे स्वामी कॉंपलेक्स में बने माता मंदिर पर गुरवार को घटस्थापना के साथ माधूर्गा को विराजित कर पूजा अर्चना की गई तत्पश्थाथ कॉंपलेक्स के सभी व्यापारियोरे स्वामी समू के सेमडिक और प्रकाष डिरेक्टर प्रियंका किष्णानी के साथ माता की महा आर्तिक और प्रसाद का वित्रन क्या वहीं अश्वेर नगर निगम के द्वारा मनाई जा रहे दिशरा महत्सों के अउसर पर गुरवार दोपर मोनिया अस्लामय स्कूल में माधूर्गा की मुर्तिक स्थापना मेर कमल बाकुलिया सपतनिक वन निगम पार्शदों की सदारत में बड़े भक्तिभाव से की गई पटल मैदान में 3 अक्टूबर को रावन दहन और 4 अक्टूबर को भरत मिलाप के साथ महत्सों का समापन होगा शारदी नवरात्र के पहले दिन माधूर्गा की प्रथम शक्ती स्वरूप शैल पुत्री की पुचा अरचना की गई मा के भक्तों ने सुबे से घरों में घट स्थापना कर मंदिरों में जाकर मा शैल पुत्री की अरात्ना की बहुत से शद्धालू भक्तों ने व्रत उप्वास रखे तो कई भक्तों ने आठ दिनों की उप्वास लेकर मा की भक्ती की अनेक सानू पर गर्वे दांडिया रास के आयोचन के जा रहे हैं गुर्वार को पहले नवरात्र के दोरान गर्वा स्थलो पर मां अंबे की प्रतिमा स्थापित की गई चार शाम साथ बज़े से मां दुर्गा की महा आर्तिकर गर्वारास का शुभारंब हुआ रामगंज कोविन नगर दुर्गा महाकाली मंदिर में नवरात्र महत्सों के दोरान में भिनकारिक्रमों का आयोचन किया जा रहा है गुर्वार सुभे कावड यात्रा पुष्कर सेजमेर पहुची और धजारोहन कर चपपनवे नवरात्री महत्सों का शुभारंब किया गया इस आउसर पर सेक्रोक्षेत्र महिलाओं ने सर पर कलश थारन कर गाजे बाजों के साथ निकाली शुभायत्रा में भाग लेकर धल्मलाप कमाया पंडे तरीजु नारण दुर्गपाठी के आचारत्व में भक्तों ने बड़ी शद्धा के साथ मादुर्गा की पूजा अर्चना कर उप्वास रखे यहां प्रति दिन शाम साथ बजे से गरवारास का आयोजन भी किया जा रहा है नवरात्र की एकम को बचरंगर 24 जय अंबे मंदिर पर मां अंबे का नेरा विराम शिंगार कर मंदिर को भवी रोशनियों से सजाय गया यहां गुरबार को जय अंबे नवयोग सेवा ट्रस्ट के द्वारा मां अंबे की घट स्थापना की गई इस अउसर पर ट्रस्ट के संग्रक्षिक राजिष्टन रन करंड सेंग संदिब कॉल शैलेंडर नाज सुनिल पारिक सहीथ हजारो भक्तों ने दोपैर को हुई स्थापना आर्ती में भागले कर धर्मलाब कमाया यहां आठ दिनों तक सुबह शाम मां अंबे की भववे आर्ती के आयुचन होंगे पूरे आठ दिन तक मां के खंड जोद प्रजोलित रहेगी इसके परशाद मंदिर दसनात के लिए खुल दिया गया यह जो परशाद वित्रन वा यह नौ दिन तक चलता रहेगा और नौ दिन तक माता की सवेरे साथ बजे और साएं सुबह नौ बज़े साथ बज़े आर्ती होगी और आर्ती बज़े परशाद रहेगा इसके बाद जितने दर्शनाती आएंगे सबको लच्चा बांदा जाएगा और परशाद दिया जाएगा अबली सुबह पांच बज़े से आना सुरू हो गई थी बैठी हुई तीन जार गड़े ती आर्ती कब होगी तिर आर्ती का समय होगा मनी कि आट बज़े पंद्रमेंट को होगी कि द्र पूरा मंदर खूल खूल रहेगा अभी तक जोट रहा है कि एक बात बड़ी जाही है अर फिर शार बाये जोट जिक पूल झाते रहेंगे 2017 का binnen परखनाzug से आते हैं यहां पर बहुत सुद्धा से थे नवरातर स्थापना के साथ गुर्वार को शेर में अनेक मंदिरों से शुभायतरा भी निकाली गई जिसमें माकाली का अखाड़ा अपने हैरत अंगेज करतब दिखाता चल रहा था लक्षमन चौक जादुगर में मादुर्गा की स्थापनागर अलवरगेट पत्वारी से शुभायतरा शुरू हुई जो अलवरगेट होते वे लक्षमन चौक पहुँची शुभायतरा में शामिल महिलांसर पर मंगल कलशले मा की जैजैकार करते वे मंदिर पहुँची नाकामदार आमका तलाब शक्तिनगर में श्रीराधरानी गर्वा मंदल की द्वारा मनाई जा रहे नवरातर महत्सों में गर्वार को गाजे बाजो के साथ काली माता की सवान निकाल कर बड़े शद्दाभाव से माता की मुर्ति स्थापित की गई इस अउसर पर महिला मंदल द्वारा भच्चरों की प्रस्तूती दे कर मा को रिछाया गया अउसर पर मुर्ति सताफना के लिए सर अबने बहुत कुछ किया और यहां से महले से कुछ नहीं हुआ तो हमने सब ने अपनी जेप से करके और ऐसा सब हमने किया माता का दर्बान सजाया गया है काफी हड़्ादि है और यहां पर 9 दिन तक नज़ांड़ी होँगे सभी मोले वाले और सभी बस्ती वाले यां इंहर खटोेंगे और इस माता के उस सोफ़ा मनाएंगे और अच्छे से डाणी खेलेंगे